So now Intellect Design Arena Limited और ये कंपनी कुछ कर दिखाने वाली है। जी हाँ, अभी यहाँ पर देखिए छः सौ तीस रुपये का शेयर प्राइस है और मैं कंपनी के काम के बारे में थोड़ा सा बता देना चाहता हूँ। तो 2011 में ये कंपनी की शुरुआत हुई और यहाँ पर इस फील्ड, ये कंपनी जो है किस फील्ड में सबसे ज़्यादा माहिर है तो वो फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी में, चाहे वो आपका बैंकिंग हो, इंश्योरेंस हो या अदर हो, यहाँ पर इनके सॉफ्टवेयर जो है वो बहुत मशहूर है। तो इस कंपनी के ऊपर सबसे ज़्यादा अगर कोई कोई चीज़ फोकस करती है तो वो फाइनेंशियल है और ये कंपनी जो है जुड़ी हुई है पूरे ग्लोबली फाइनेंशियल सेक्टर से। तो यहाँ पर कंपनी का मार्केट कैप है आठ हज़ार पाँच सौ पंद्रह करोड़ रुपए, पी रेशियो 24.80 है जो कि अपने आप में बहुत सस्ता है ये स्टॉक, ये कहता है ये पी रेशियो। और आपका हाई जो है वो इस स्टॉक का है 987 और लो है 563 का। फेस वैल्यू 5 है, यानी कि आगे स्प्लिट हो सकता है। बुक वैल्यू पर शेयर 134 रुपीज़ है। और ये अपना जो इसने अगर हम बात करें जो शेयर प्राइस का जो तेजी हमको देखने को मिली थी वो 2020 के बाद देखने को मिली थी। जो बूम मिला था IT में, जो बूम मिला था तो उसमें ये कंपनी ने ये शेयर प्राइस जो है वो उसने कुछ कर दिखाया, कमाल करके दिखा दिया है। तो शेयर प्राइस ने अपने शेयर होल्डर्स को काफ़ी कुछ दिया है। इस स्टॉक ने अपने शेयर होल्डर्स को काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट जो है वो दे रखा है। अब देखिए ये आपके सामने पी रेशियो का चार्ट है और पी रेशियो और ईपीएस का कंपेयर है। जो ब्लू लाइन है ये आपका अर्निंग पर शेयर है और पी रेशियो जो आपकी ये लाइन जो चल रही है ना, ये लाइन वाला चार्ट, वो आपका पी रेशियो है। तो ज़रा आप ये देखिए कि कंपनी 2017 सितंबर 2017 से यहाँ मार्च 2022 तक का यहाँ पर चार्ट है और जो क्वार्टर है अभी तक का वो है। तो अगर आप ये देखिए, ये जो चार्ट है आपका वो सडनली जो है ना वो डाउन आया 2019 तक। जो आपका पी रेशियो है वो लगातार डाउन जाता रहा, स्टॉक का अर्निंग पर शेयर लगातार बढ़ता रहा। 2019 के बाद थोड़ी सी यहाँ पर जो है तेज गिरावट हमको देखने को मिली। ये आपको चला समथिंग 2000 मार्च 2019 से सितंबर 2020 तक। सितंबर 2020 तक है आपका पी रेशियो इस स्टॉक का सबसे हाईएस्ट पीक पर था, 120 पर था और अर्निंग पर शेयर एकदम जीरो के लेवल पर आ चुका था। लेकिन सितंबर 2020 के बाद चीज़ें बदलना स्टार्ट हो गई। सडनली आपके पी रेशियो में गिरावट आई, ये लाइन देखिए, और यहाँ पर जो है आपका अर्निंग पर शेयर रॉकेट हो गया। और ये है आपके एक साल का चार्ट, और चार्ट पर आप देखिए ये लेवल है और आज का ये लेवल है। लगातार यहाँ पर जो गिरावट जारी रही है। इवन इसके पीछे एक, एक बात छुपी हुई है जो कि पूरे IT sector में कई शेयर्स के साथ जुड़ी हुई है, मैं आपको बताऊंगा आगे। लेकिन अभी भी आपके स्टॉक में समथिंग 35 से 40% का डिस्काउंट चल रहा है और ये फ़ायदा उठाना चाहिए इस डिस्काउंट का या नहीं, ये देखते हैं। तो आपके पीयर कंपैरिजन है, ये पॉज करके देख लीजिएगा और आपको समझ में आ जाएगा। ये आपका प्रॉफिट है, ये आपका नेट क्वार्टर प्रॉफिट है और ये आपका है मार्केट कैप, ये आपका पी रेशियो, ये आपका करंट प्राइस और यहाँ पर आपकी सेल्स है। तो अगर आप पी रेशियो में देखें तो सबसे हाईएस्ट पी रेशियो पे अभी ट्रेड कर रहा है इस लिस्ट में टाटा एलेक्सी और सबसे लोएस्ट पर कर रहा है आपका Intellect design. KPIT technology से सस्ता है ये शेयर। केपीआईटी का पी रेशियो आपका 50.17 पर है और Intellect design का 24.75 पर है और दोनों काम थोड़े से अलग हैं, वो इंजीनियरिंग में, ये फाइनेंशियल सेक्टर का है। आपका सबसे सस्ता अगर इस स्टॉक में अगर आप देखें इस लिस्ट में तो आपका ओरेकल फाइनेंस का स्टॉक है जो कि 14.62 पर ट्रेड कर रहा है। उसके बाद आपका आता है Intellect design और दोनों ही अपने फाइनेंशियल में जानी जाती हैं ये दोनों कंपनी। इवन आपका मार्केट कैप इस कंपनी का 85, 8515 यानी 8515 करोड़ रुपीस का ही है। और यहाँ पर अगर आप यहाँ पर अगर आप प्रॉफिट का बात करेंगे तो 68.77 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट है और आपकी नेट सेल 541.30 करोड़ रुपीस की है। और अगर हम इस वक्त हम बात करेंगे, अगर परसेंटेज में बात करें तो सेल्स में 32.56% की ग्रोथ हमको देखने को मिली है, लेकिन नेट प्रॉफिट में माइनस सिक्स पॉइंट सेवेंटी थ्री परसेंट की डाउन साइड है। और यही हाल हुआ है आपका ओरेकल में। ओरेकल का जो प्रॉफिट परसेंट है वो भी डाउन गया, minus six point nineteen percent down पर है। तो लगता है फाइनेंशियल में थोड़ी सी प्रॉब्लम है हल्की सी। और ये आपका सालाना है और यहाँ पर मार्जिन परसेंटेज का ध्यान रखिएगा, मैं आपको नेट सेल नहीं दिखा रहा हूँ, मैं आपको दिखा रहा हूँ ऑपरेटिंग मार्जिन परसेंटेज जो कभी माइनस में था 2015 में माइनस थर्टीन परसेंट, वो अब 25% पर क्लॉक कर रहा है। इवन ध्यान रखिए मार्च 2022 का एक ऐसा एनुअल रिजल्ट है जो कि बताता है आपकी कंपनी का ऑपरेटिंग मार्जिन परसेंट जो है वो अब तक के करियर का सबसे हाईएस्ट परसेंट पर ट्रेड कर रहा है। तो इससे बढ़िया बात और कुछ नहीं हो सकती। 24 से 25% का आपका ओपीएम परसेंट हो चुका है और मार्च 2020 में यही था 6% के आसपास का ओपीएम परसेंट। तो लगातार इस कंपनी में रिवाइवल तो जो है वो हुआ है, जो डाउन साइड चली गई थी सारी चीज़ें वो अप साइड में चेंज हो चुकी हैं। और यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देखिए, आपका यहाँ पर मार्च 2022 का शेयर होल्डिंग पैटर्न है और यहाँ पर एफ आई एस जो है वो 25.42% थे मार्च 2022 में और जून का जो अभी लेटेस्ट है उसमें निकल के आया 24.60। लेकिन अगर आप देखेंगे तो जून 2021, जून 2021 से लगातार एफ आई एस जो है वो स्टेक घटा ही रहे हैं इसके अंदर और ये काफ़ी, ये यहाँ पर थोड़ा सा, थोड़ा सा चिंता वाली बात हो जाती है। थोड़ा सा यहाँ पर एक, यहाँ पर क्या भरोसा जो है वो टूट रहा है, ये कहना थोड़ा सा मुश्किल है एफ I S की तरफ से, क्योंकि एफ I S की सेलिंग भी रही है मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा, तो जहाँ जहाँ उनकी ज़्यादा पोजीशन है वहाँ वहाँ वो बेच रहे हैं और एफ I S यहाँ पर बहुत तंगड़ी पोजीशन में है। और डी I S का भी कुछ यही हाल है, यहाँ पर 2.50% होल्ड करते हैं इस कंपनी के अंदर डी I S और यहाँ पर भी इनकी घटी है 2.60% से घटकर 2.50 हो गई है, लेकिन कभी बढ़ाते हैं कभी घटाते हैं, ऐसा चल रहा है डी I S का। पब्लिक यहाँ पर 42.13% के साथ टिकी हुई है। अभी आप बैलेंस शीट देखो तो यहाँ पर जो आपको दिखेगा कि आपकी कंपनी के पास जो रिजर्व है वो यहाँ पर लगातार बढ़ रहा है। सत्रह सौ करोड़ का रिजर्व पहुंच गया है और लगातार ये साल दर साल ये चीज़ बढ़ ही रही है। रिजर्व आपके पास आ रहे हैं लगातार और टोटल असेट कंपनी के पास पहुंच गए हैं पच्चीस सौ बानवे, पच्चीस सौ, दो हज़ार पाँच सौ बानवे करोड़ रुपए का यहाँ पर जो है आपके पास इस कंपनी का असेट्स है, मतलब कंपनी के असेट्स हैं कंपनी के पास इतने करोड़ रुपए के। तो ये एक अच्छी बात है और लगातार साल दर साल ये असेट्स भी आपके बढ़े हैं। सो एट द एंड मैं कोई चार्ट पर बात नहीं करूँगा, यहाँ पर बात खत्म करते हैं। आपकी नेट सेल्स जो है वो कभी डाउन थी, वो अचानक से अप हो गई और कुछ ये चार्ट सही नहीं रहेगा, ये नेट सेल का ना ये चार्ट सही रहेगा, ज़्यादा बेहतर है। ऐसे गई फिर डाउन फिर रॉकेट। तो ये आपका नेट सेल का हाल है। नेट प्रॉफिट का भी सेम हाल है, यही है नेट प्रॉफिट का, प्रॉफिट का ही कर देते हैं। आपके स्टॉक प्राइस में जंप है लेकिन अभी थोड़ा सा ठंडक पड़ी हुई है, तो इसमें कोई दोहराई की बात नहीं, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। करना क्या है मैं आपको बताता हूँ। अगर ये थोड़ा सा और डाउन आता है तो अगर किसी को चाहिए Intellect design तो आप इसकी तरफ देख सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा अगर ग्लोबल इकोनॉमी डाउन होती है तो फाइनेंशियल पर काफ़ी ज़्यादा असर पड़ेगा और इनका जो एक पोर्टफोलियो है ना वो फाइनेंशियल के लिए बहुत ज़्यादा है। तो उसमें क्या है कि अगर फाइनेंशियल पर दिक्कत होगी, ओरेकल जैसी कंपनी, बड़ी कंपनियों पर दिक्कत हो रही है, तो इससे सीधा सीधा आप ट्रैक कर सकते हैं ओरेकल को और इंटेलेक्चुअल Intellect design को, दोनों को ट्रैक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा फाइनेंशियल का क्या हाल है। तो अगर पूरे वर्ल्ड में यहाँ पर इकोनॉमिक स्लो डाउन आता है तो फाइनेंशियल पर तेज उसका असर देखने को मिलेगा, इंपैक्ट देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर भी स्लो डाउन आएगा Intellect design के ऊपर, तो शेयर प्राइस उस कंडीशन में यहाँ पर जो है डाउन आ सकता है। हो सकता है कि यहाँ पर जो है 20 से 30% की भी गिरावट हो सकती है। तो ये सारी चीज़ें आपको मेंटेन करनी पड़ेगी अगर आपको आगे के लिए, बहुत आगे के लिए खरीद के रखना है कि अरे अभी एक दो साल का प्रॉब्लम आएगा ज़्यादा से ज़्यादा, सात साल तो अच्छे हैं ना, अगले सात साल अच्छे रहेंगे, पाँच साल तो मुझे रिटर्न दे के देगा, तो आपके लिए ये चीज़ बनी हुई क्योंकि आप पॉजिटिव वे में सोच रहे हो। आपके लिए ना अगर आप यहाँ पर खरीदते हो तो आप आगे के आगे के लिए एवरेज करके आप चल सकते हैं। अगर आप यहाँ पर खरीदते हो और ऐसी कुछ आ जाती है बात की यार दस परसेंट या बीस परसेंट स्टॉक में तेज़ गिरावट आ जाती है, तो आप आगे के लिए यहाँ पर तैयार रहो, ऐसी पॉजिटिव सोच रखेंगे तो आपके लिए ये शेयर बना हुआ है। तो इस तरीके से काम करना है। अगर बहुत ज़्यादा नीचे आता है एवरेज कर लेना है बस, क्योंकि कंपनी बंद नहीं होनी है, कंपनी का कामकाज जारी है। जो इकोनॉमिक स्लो डाउन आएगा तभी ये शेयर डाउन आएगा, अदरवाइज तो यहाँ पर कोई ऐसा चीज़ है ही नहीं जिसकी वजह से अचानक से गिर जाए शेयर। तो ये सारी चीज़ें हैं, आपको ये सारी चीज़ें सोचनी पड़ेंगी और तब जाकर आपको जो है एक अच्छा डिसीजन आपको मिलेगा। तो उम्मीद है आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। आपके सामने फाइनेंशियल है, लगातार बढ़ रहे हैं, आपका प्रॉफिट जो कभी डाउन हो गया था वो एकदम अप हो गया, आपके ऑपरेटिंग मार्जिन जो कभी सालाना दर पर जीरो चले गए थे वो भी अब सबसे हाईएस्ट पीक पर आ चुके हैं 2022 मार्च में। तो और क्या चाहिए किसी कंपनी में, ऐसा ही होना चाहिए। और लगातार इनकी अर्निंग बढ़ेगी तो आपका मार्केट कैप बहुत छोटा है इस कंपनी का और बाकी कंपनियों के कंपैरिजन तो वो भी मैंने आपको दिखा दिया, तो वो भी बढ़ता हुआ नजर आएगा, आपका शेयर प्राइस भी बढ़ता हुआ नजर आएगा इस हिसाब से। तो, तो ये सारी चीज़ें हैं। आपका ए वन अगर हम कहें तो ए वन आपका स्टॉक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। किसी को खरीदना है खरीद सकते हैं, लेकिन गिरावट के लिए भी तैयार रहना होगा क्योंकि इकोनॉमी को देखना है और इस वक्त सिनेरियो कुछ ऐसे ही चल रहा है। तो उम्मीद है आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, कुछ पूछना है, कुछ बताना है, कुछ कहना है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिए। और आप दीजिए मुझे इजाज़त। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।